So hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं GEO SYNCLINE THEORY के बारे में। इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। देखो बेटा, प्रीवियस वीडियो में मैंने तुमको बताया था कि जो हमारा नॉर्दर्न माउंटेन्स है उसको हम प्यार से हिमालयाज भी कहते हैं। बिल्कुल दीदी बताया था आपने। हिमालय को तुम दो तरीके में बांट सकते हो। हिमालय को तुम दो तरीके से बांट सकते हो, या तो हाइट के हिसाब से बांट लो या तो रीजन के हिसाब से बांट लो। रीजन वाला बात मैंने कहा था मैं बाद में बोलूंगी, अभी नहीं। तो मैं क्या बोल रही हूँ, हाइट के हिसाब से बांटना सीख जाओ। प्रीवियस वीडियो के एंड में मैंने बताया भी था। सबसे पहला अगर हाइट के हिसाब से देखा जाए तो हिमालय हमारा नॉर्दर्न माउंटेन्स पांच बेसिकली पार्ट्स में बट सकता है। सबसे पहला था द ट्रांस हिमालय, सेकंड था greater Himalayas, third middle, fourth lower या लेसर, और फिफ्थ था पूर्वांचल, जिसके बारे में हम आने वाले वीडियोस में ध्यान से पढ़ेंगे। बट सवाल मेरा ये नहीं था, सवाल मेरा ये था कि हिमालय बना कैसे? क्या तुम और मैं जाकर के बनाए थे हिमालय? बिल्कुल नहीं। हिमालय के फॉर्मेशन के पीछे बेटा दो थ्योरीज है। ये वाला मैं बोल रही हूँ, बाद में कवर करेंगे। Okay, so theories behind formation of Himalaya. Himalaya बेटा वैसे तो कैसे बना था इसके ऊपर काफी सारे थ्योरीज हैं, काफी सारे ऐसे धारणाएं हैं, लेकिन हमें सिर्फ दो के बारे में पढ़ना है। वो भी मैं इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ तुम्हारा कंसेप्ट क्लियर रहे, ठीक है। रटना नहीं है हमें, हमें समझते हुए चलना है। तो दो थ्योरीज जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो आज की वीडियो का तुम देख सकते हो टाइटल भी होगा। सबसे पहला है GEO SYNCLINE THEORY, और सेकंड हमारे पास प्यारा सा है जिसको तुमने काफी बार सुना भी होगा अपने टीचर के मुंह से, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। अगर इतनी बार सुना हो तब भी नहीं समझ में आया है अपने टीचर से तो कोई चिंता की बात नहीं है, अगले वीडियो में तुमको आ जाएगा समझ में। आज हम फोकस करेंगे GEO SYNCLINE THEORY में और उसको एकदम मस्त तरीके से पढ़ लेंगे। सो लेट अस अंडरस्टैंड कि how Himalaya was formed according to the geosyncline theory. So let us understand formation of Himalaya geosyncline theory. ये थ्योरी बहुत ही साधारण बात कहता है कि हमारा अर्थ बहुत सालों पहले उस पर सिर्फ और सिर्फ एक ही लैंड मास था, यानी एक ही हिस्सा था, मैं कैसे बोल रही हूँ, एक ही हिस्सा था जिसमें जमीन हुआ करता था। उसको हम प्यार से कहते थे सुपर कॉन्टिनेंट।
दीदी इसका नाम कुछ नहीं रखा गया क्या, बस सुपर कॉन्टिनेंट? नहीं, इसका एक नाम भी रखा गया था, इसको हम कहते हैं Pangaea. Okay, after that if you see you have ocean over here, समुद्र ही समुद्र, पानी ही पानी। इसको भी हम प्यार से कहते थे सुपर ओशन, और इसका भी नाम रखा गया था बेटा, इसको कह रहे थे पैंथालासा। मतलब मैं ये कह रही हूं कि हमारा प्यारा अर्थ बहुत करोड़ों साल पहले जब अर्थ एकदम नया था, तब उसके सरफेस पे केवल एक जमीन थी जिसको हम पैंजिया कह रहे हैं। सारे ओर पानी ही पानी था जिसको हम प्यार से पैंथालासा कह रहे हैं। अब देखो हुआ क्या, ये पैंजिया बेटा बीच से टूट गया, बीच से टूट गया। इस एक साइड के टूटे हुए हिस्से को, नीचे वाले को हम कहते हैं गोंडवाना लैंड, और ऊपर वाले हिस्से को हम कहते हैं अंगारा लैंड। मतलब अगर आप दीदी थोड़ा सा और फ्रेशली इधर बनाएंगी, अर्थ, पैंजिया, यहाँ पे इर्द गिर्द पैंथालासा, ये दो हिस्सों में बट गया, गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड। ध्यान से सुनो, इस गोंडवाना लैंड में और भी कई टुकड़े आए, क्रैक्स आए, अफ्रीका बना, साउथ अमेरिका बना, और इस अंगारा लैंड में भी कई टुकड़े आए, एशिया बना, यूरोप बना। हमारे अफ्रीका, मान लो ये टुकड़ा, ये गोंडवाना लैंड है ना नीचे वाला, तो मान लो कि ये गोंडवाना लैंड है, मान लो क्या है ये गोंडवाना लैंड, तो ये जो नीचे वाला गोंडवाना लैंड का हिस्सा है बेटा, इसी में से मान लो अफ्रीका टूट के बना। इस अफ्रीका में से ही एक हिस्सा टूटा इंडिया, और ये इंडिया का टुकड़ा अंगारा लैंड से जाके जुड़ गया था बाद में। समझ रहे हो इस बात को? नहीं समझ में आया। पैंजिया दो टुकड़ों में बट गया, नीचे वाले को हम कह रहे हैं गोंडवाना लैंड, ऊपर वाले को कह रहे हैं अंगारा लैंड। ऊपर वाले से जो अंगारा लैंड है इसमें और टुकड़े होते गए, जिसको तुम आज नॉर्थ अमेरिका के नाम से जानते हो, एशिया के नाम से जानते हो। एशिया में हालांकि अब इंडिया को भी शामिल करते हो, लेकिन वो चाइना वाला इलाका वो अंगारा लैंड का टुकड़ा था, और इंडिया बेचारा गोंडवाना लैंड का टुकड़ा था जो उधर चला गया। ओके दीदी, अब यहाँ पे ध्यान से सुनना। मान लो कि टुकड़ा कट कट के दूर दूर चला गया, ये अंगारा लैंड का टुकड़ा है, ये गोंडवाना लैंड का टुकड़ा है।
मतलब कि पैंजिया था, फिर से बता रही हूँ, ध्यान से सुनो। हमारा अर्थ करोड़ों साल पहले एक सुपर कॉन्टिनेंट था उसके अंदर जिसको हम पैंजिया कह रहे थे, सुपर ओशन था जिसको हम पैंथालासा कह रहे थे। ये पैंजिया बेटा इसका दो टुकड़ा हो गया जिसको तुम आज जानते हो गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड के नाम से। ये टुकड़ा दूर दूर चला गया, तो दूर दूर जाने के कारण बीच में ऐसे एक पानी वाला जगह आ गया, इसको हम कहते हैं बेटा टेथिस सी। याद रखना इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट, टेथिस सी, ठीक है। तो इसको थोड़ा और अच्छे तरीके से समझते हैं। आसपास थोड़ा शोर होता है, I know, and इसके कारण तुमको पता नहीं है। मैं चाहती हूँ वीडियो वन गो में फुल्ली बन जाए, बहुत कम एडिट करना पड़े, जहाँ मैं कहीं पॉज ले रही हूँ या कुछ, लेकिन इतना गाड़ी आने लग जाता है कि हर गाड़ी का साउंड के कारण मुझे एडिट बहुत बार करना पड़ता है, बहुत बार कट लगाना पड़ता है। गोंडवाना लैंड का टुकड़ा से इंडिया बना, अंगारा लैंड के टुकड़े से अभी समझ जाओ चाइना बना। अब हुआ क्या, इंडिया का ये टुकड़ा चाइना की ओर जाने लग गया, बीच में कौन सा सी था, टेथिस सी। टेथिस सी बताया अभी, ओके दीदी। साइड से मैं देख रही हूँ, ये है हमारा इंडिया, ये है हमारा चाइना, और बीच में बेटा हमारा Tethys sea, Tethys sea. Okay, now see what happened. India और चाइना से जो नदियां बह के आ रही हैं वो इस टेथिस सी में डिपोजिशन करेगी या नहीं? नदियां हमेशा डिपोजिशन लेके आ रही है भाई, इरोड करते हुए मटेरियल्स को आती हैं, चैप्टर वन में पढ़ा है बहुत अच्छे तरीके से। तो वो डिपोजिशन जो लेके आ रही है वो टेथिस सी में डाल रही है, ठीक है दीदी, डाल रही है। सो हम लोग कहेंगे टेथिस सी में डिपोजिशन होते जा रहा है। डिपोजिशन से होगा क्या दीदी? लगातार जब टेथिस सी में डिपोजिशन क्रिएट होगा बेटा, तो डिपोजिशन के कारण ये टेथिस सी और नीचे दबता चला जाएगा, क्योंकि पानी अब भर रहा है उस जगह का और ये नीचे दबता चला जा रहा है, जिसके कारण इंडिया चाइना और करीब आ रहे हैं, क्योंकि ये टेथिस सी नीचे दबता जा रहा है तो इंडिया चाइना और करीब आ रहे हैं और करीब आ रहे हैं। तुम सोचो ना, टेथिस सी है, उस सी के कारण इंडिया और चाइना में थोड़ा सा दूरी है, अब ये सी अंदर धंसते जा रहा है, अंदर धंसते जा रहा है, तो इंडिया के और चाइना के जो प्लेट है, प्लेट अभी क्या ही समझोगे, इंडिया और चाइना जो है वो और करीब आएगा। तुम सोचो दूरी और गहरा होते जा रहा है और गहरा हो रहा है और डिपोजिशन के कारण साइड साइड से और पतला हो रहा है ये, तो इंडिया चाइना करीब आ रहे हैं। तो तुम बोलोगे दीदी ये वाला जो है ना टेथिस सी, ये और गहरा होते जाएगा विथ टाइम, ये और गहरा होते जाएगा और इससे क्या होगा, इंडिया और चाइना और करीब आ रहे हैं। तो ये टेथिस सी और डिपोजिशन तो हो ही रहा है, डिपोजिशन क्रिएट हो रहा है। और तुम बताओ अगर साइड साइड से इंडिया और चाइना आएंगे ऐसे, इंडिया और चाइना आएंगे ऐसे, इंडिया ऐसे, चाइना ऐसे, तो जो यहाँ पे डिपोजिशन भर गया है, यहाँ पूरा डिपोजिशन भर गया, ये करोड़ों साल की बात कर रही हूँ, एक दिन का बात नहीं कर रही हूँ मैं। यहाँ जो डिपोजिशन भर गया है, इस डिपोजिशन में फोल्ड आ जाएंगे, फोल्ड आ जाएंगे। ये डिपोजिशन के फोल्ड है बेटा, मतलब मिट्टी जो जमा हुई है, जमा हुआ है मिट्टी का डिपोजिशन जो हुआ है, उसी से एक फोल्ड क्रिएट हो गया है। तो दीदी आपने ऐसे क्यों नहीं बना दिया फोल्ड? साइड साइड से आ रहा है तो एक ही बार में फोल्ड बन जाता है कुछ इस तरीके से, तो मजा आ जाता और हम उसको माउंटेन कहते हैं। नहीं, अरे साइड साइड से आ रहा है तो क्या उसके पास इतना ताकत है कि वो एक बार में एक ही पूरा फोल्ड करके एक पहाड़ बना दे? नहीं, थोड़ा बहुत ताकत है उसके पास जिससे वो मल्टीपल फोल्ड्स क्रिएट करता है। इनफैक्ट कहीं कहीं तो वो बिल्कुल ही फोल्ड नहीं क्रिएट कर पाता और एक प्लेटो जैसा ऊंचा एरिया ही क्रिएट कर पाता है। That's it. दीदी ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया, ध्यान से सुनो, तुम्हारा मन का बात मैं जानती हूँ, मैंने क्या बोला है इस स्टोरी को एक मिनट दे के फिर से सुनो। मैंने बोला कि हमारा अर्थ करोड़ों साल पहले उसके ऊपर एक ही कॉन्टिनेंट था जिसका नाम हम लोगों ने रखा था पैंजिया, और एक ही ओशन था जिसका नाम प्यार से हम लोगों ने रखा था पैंथालासा। फिर मैंने कहा कि ये पैंजिया दो टुकड़ों में टूट गया, एक को हम कहते हैं गोंडवाना लैंड और अगले को हम कहते हैं अंगारा लैंड। इंडिया इस गोंडवाना लैंड का एक टुकड़ा है। इंडिया यहां से टूट के अंगारा लैंड का जो टुकड़ा चाइना है उससे मिलने को जाता है। बीच में जो दरार है, बीच में जो पानी का एक एरिया है, इसको हम लोगों ने नाम रखा था टेथिस सी। टेथिस सी यही नाम रखा था, हाँ या ना? बिल्कुल दीदी यही नाम रखा था। अब हुआ क्या कि इंडिया और चाइना दोनों से ही रिवर्स आते थे और टेथिस सी में डिपोजिशन क्रिएट करते थे। लगातार डिपोजिशन होने के कारण और भारीपन होने के कारण ये नीचे खिसकता चला गया, नीचे दबता चला गया, और जैसे जैसे नीचे दबता गया दूरियां कम होती गई और इंडिया चाइना करीब आने लग गया। और अगर इंडिया चाइना करीब आ रहा है और यहाँ डिपोजिशन क्रिएट हुआ है तो डिपोजिशन में फोल्ड्स क्रिएट हो जाएंगे। लेकिन ये इतना फोर्स नहीं है, इतना फोर्स भी नहीं है कि एक साथ एक ही फोल्ड क्रिएट हो जाए, मल्टीपल फोल्ड छोटे बड़े क्रिएट हो जाएंगे। ये फोल्ड्स जो है बेटा, इसी को तुम बोलते हो हिमालय, प्यार से अभी हम लोग इसको भी समझेंगे। इस वाले को तुम बोलते हो तिब्बत का प्लेटो, और इस वाले को ये चाइना में ये माउंटेन दिखाई देता है, इसको कुनलुन शान कहते हैं। लिख नहीं रही क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट यही दो है। ये हिमालय जो इंडिया में बन गया, इंडिया की तरफ देख पा रहे हो तुम, और ये जो फोल्ड क्रिएट हुआ वो चाइना का माउंटेन हो गया, और बीच में है तिब्बत का या तिब्बत प्लेटो। आप ये क्यों बता रही हैं दीदी? देखो मैं बता रही हूँ इसीलिए क्योंकि ये GEO SYNCLINE THEORY एक बहुत पुराना थ्योरी है। ये थ्योरी को पहले बहुत ही माना जाता था, लेकिन फिर इतना ज़्यादा इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। मतलब एक बात है इस GEO SYNCLINE THEORY में जो थोड़ा कमी है इसका, जो फुल्ली एक्सप्लेन नहीं कर पाता कि हिमालय कैसे बना है। क्या कमी है दीदी? वो कहता है कि डिपोजिशन के भार से टेथिस सी दबता गया और हुआ क्या कि इंडिया चाइना करीब आते गए और फोल्ड्स क्रिएट हो गए। लेकिन मेरा सवाल है, क्या डिपोजिशन के दबने पर इंडिया चाइना के पास इतना ताकत आ गया कि वो फोल्ड क्रिएट कर पाए? नहीं, प्रैक्टिकली देखा जाए तो बेटा ये पॉसिबल नहीं है। डिपोजिशन टेथिस सी में हुआ माना, डिपोजिशन के कारण भार आके टेथिस सी नीचे दबा ये भी माना, दूरियाँ कम हुई ये भी मान लिया, लेकिन ये जो सामने खिसक रहे हैं ये, इनके पास इतना ताकत नहीं है कि हिमालय जैसा बड़ा बड़ा फोल्ड क्रिएट कर पाए। इसलिए GEO SYNCLINE THEORY फेल हो गया। तो दीदी आप इस थ्योरी को क्यों पढ़ा रहे हैं अगर फेल ही हो गया? बिकॉज अब जब मैं प्लेट टेक्टोनिक पढ़ाऊंगी तो तुमको ये समझ में आएगा कि प्लेट टेक्टोनिक इकलौता थ्योरी नहीं था, इन इंसानों ने एक बार में सही गेस नहीं किया था। प्लेट टेक्टोनिक सबसे मॉडर्न थ्योरी और सबसे ज़्यादा इज्जत उसी को मिलता है, जियो सिंक्लाइन को नहीं। तो दीदी आज के वीडियो में जो भी आपने एक्सप्लेन किया है थोड़ा सा प्लीज़ आप फिर से ब्रीफ में बताइए। देखो बेटा, मैं जानती हूँ some things can not be understood at a single go, but I will explain you what. इस टॉपिक में आज के वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कि हिमालय फॉर्म कैसे हुआ, बन कैसे गया इतना बड़ा बड़ा हिमालय। तो देखो मेजरली दो थ्योरीज है जो एक्सप्लेन करता है कि हिमालय कैसे बना। एक थ्योरी है जिसको हम कहते हैं GEO SYNCLINE THEORY और अगला है plate tectonic theory. Plate tectonic theory अगले वीडियो में पढ़ना है। GEO SYNCLINE THEORY अलग ही बात कहता है, वो चला जाता है अर्थ के हिस्ट्री पे। वो कहता है अर्थ एक टाइम पे उसके ऊपर सिर्फ एक ही कॉन्टिनेंट था जिसका नाम था पैंजिया, एक ही सुपर कॉन्टिनेंट था जिसका नाम था पैंथलासा। पैंजिया का दो टुकड़ा हो गया, एक को हम कहते हैं गोंडवाना लैंड, एक को कहते हैं अंगारा लैंड। अंगारा लैंड का टुकड़ा था चाइना, गोंडवाना लैंड का टुकड़ा था इंडिया। इन दोनों के बीच में जब ये टूटा तो टूट के जो दूरी आया वहां पे एक जो सी था, सुपर ओशन का जो एक सी का पानी आ गया, उसको हम लोग कहते हैं टेथिस सी।
ओके दीदी, हुआ क्या? हुआ ये बेटा कि जैसे जैसे इंडिया चाइना के करीब आता गया, आगे आके आता गया, तो ये टेथिस सी में अपने रिवर से डिपोजिशन क्रिएट करता गया। लगातार हो रहे डिपोजिशन के कारण टेथिस सी और गहरा होते गया, और गहरे होता गया तो इंडिया चाइना का दूरी कम होता गया, और लगातार इंडिया चाइना फोर्स लगाते गए और फोल्ड्स क्रिएट हो गया। इंडिया के तरफ जो फोल्ड है उसको हम हिमालय कहते हैं, और बीच में जो है एक प्लेटो जैसा क्रिएट हो गया जिसको हम टिबेट प्लेटो कहते हैं, और उस साइड चाइना का फोल्ड माउंटेन क्रिएट हो गया जिसको हम कहते हैं, yes what do we call it, Kunlun Shan. तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इस थ्योरी में एक बात बहुत ही गलत लग रहा था, गलत साउंड कर रहा था। तुम सोचो अगर टेथिस सी में डिपोजिशन भरी गया तो क्या ये डिपोजिशन इतना पावरफुल है कि इंडिया चाइना में इतना ताकत आ जाए कि वो फोल्ड माउंटेन क्रिएट कर सके? हिमालय के इतना छोटा है? No, it is very large. So can this force create such huge mountains? ना। इसलिए GEO SYNCLINE THEORY इतना अच्छा, इतना कारगर नहीं हुआ, ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा उसको इज्जत नहीं मिला। लेकिन अगले वीडियो में हम समझेंगे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, जहाँ पे तुमको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में हमारा प्यारा हिमालय बना कैसे था। Till then take care, stay safe, and video पसंद आ रहा है then please share. This is my request, this is a request from your दीदीज साइड, ओके। एंड आप लोग मेरे को मैम कभी कभी लिख के भेज देते हो, मैम बिल्कुल भी मत बोलो, दीदी बोलो, मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, मुझे ज़्यादा कनेक्टेड फील होता है, जैसा कि हर बार बताती हूँ। नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट है। TELEGRAM GROUP का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उस पर क्लिक करो, TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लो। और अगर मैंने आपको जो भी आपने नोट्स वगैरह मांगने की कोशिश करी है, वहाँ पे मांग लेना आपको कौन सा नोट्स चाहिए। और अभी तक तो दो ही नोट्स मैं भेज रही हूँ, alternative ideas वाला हिस्ट्री का और चैप्टर वन geography का। तो अगर आपको वो दो नोट्स चाहिए तो आप मेरे को लिख के बोलो, हम आपको भेज देंगे। Okay, so please share it. Okay, thank you so much for watching.